जैसे कि मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप का उपयोग आँख में दर्द होना, सूखापन होना, लालपन आना, खुजली होना, आँखों में जलन, चुभन जैसा महसूस होना और इस आई ड्रॉप का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आज हम आपको मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप के बारे में बताएंगे। मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप का यूज़ क्या होता है, इसका डोज क्या होता है, आँख में क्या दिक्कत, क्या परेशानी हो जाने पर डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है, हम इस ड्रॉप को अपने आँख में कितनी बार डाल सकते हैं, आँख में क्या क्या दिक्कत रहने पर इसका उपयोग किया जा सकता है, आँख में किस प्रकार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये दिया जाता है। इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में सारा जानकारी देंगे। मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप का उपयोग आँखों में किसी भी प्रकार का अगर इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है। चाहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो आँख में या फिर वैसे भी किसी प्रकार का अगर इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे जिनका आँख का ऑपरेशन हुआ है, ऑपरेशन होने के बाद में वो चश्मा लगाते हैं तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा जिन्हें धुंधली दिखाई देता है तब डॉक्टर के द्वारा ये दिया जाता है आँख में डालने के लिए। कि जब आँखों में दर्द होना, यानी किसी भी कारण से जब किसी के आँख में दर्द की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जब किसी की आंखें किसी भी कारण से लालीपना आ जाता है, यानी आंखें लाल हो जाती हैं, तब उस समस्या में मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। और जैसे कि किसी भी कारण से अगर आँख से पानी आने लगता है, यानी आँख से आंसू आने लगते हैं, तो इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे कि आँख आ जाना और जैसे कि लालीपना की समस्या में ये मॉक्स दिया जाता है डालने के लिए। और जैसे कि आँख में जब खुजली की समस्या रहती है, किसी भी कारणों से अगर आँख में खुजली जैसा महसूस होता है तब भी डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे कि आँख में जलन की समस्या होना, जब किसी की आँख में जलन की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे कि आँख में चुभन की समस्या रहना, आँख गड़ना, इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे कि जब कोई सुबह के टाइम उठता है तो उसकी आंखें बंद सी रहती हैं, जल्दा खुलता नहीं है और पानी सा आता है, तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे कि किसी कीड़ा मकोड़ा अगर हमारे आँख में चला जाता है, अगर उसकी वजह से आँख में जलन की समस्या होता है, आँखें लाल हो जाती हैं, तब डॉक्टर के द्वारा ये दिया जाता है आई ड्रॉप आँख में डालने के लिए। और जैसे कि हम कह सकते हैं धूल गर्दा की वजह से अगर हमारे आँख में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। जैसे कि किसी भी ग्राम पॉजिटिव या ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया की वजह से अगर आँख में इन्फेक्शन हुआ है तभी डॉक्टर के द्वारा मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप दिया जाता है आँख में डालने के लिए। चलिए अब हम आपको मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप के डोज के बारे में बताते हैं, इसे कैसे कितना बूंद आँख में डाला जाता है। जैसे कि मॉक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप अपने आँख में एक एक ड्रॉप यानी एक ड्रॉप सुबह एक ड्रॉप शाम को डाल सकते हैं, लेकिन अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है तब आप इसे दिन में तीन बार भी डाल सकते हैं। ये ड्रॉप आपको लगातार सात दिन तक डालना होता है। चलिए अब हम आपको इस दवा के साइड इफेक्ट के बारे में बता देते हैं। जैसे कि अगर आपके आँख में जलन की समस्या होने लगी है ड्रॉप डालने के बाद में, स्किन पर ईचिंग सा हो, होने लगे तो ये ड्रॉप का उपयोग ना करें, तुरंत अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी इंजेक्शन कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें।